हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-104 के सिलेबस को डिस्कस करने वाले हैं। साथ साथ में समझेंगे कि नए सिलेबस के अकॉर्डिंग में कौन कौन से लेसन्स को ऐड किया गया है, किस तरह के टॉपिक्स को ऐड किया गया है और कैसे हम इसको कवर कर सकते हैं। जो आपका पुराना सिलेबस था MHI-04 का, उसको भी कंपेयर करेंगे नए सिलेबस से। दोनों के अंदर में क्या चेंजेस हुए हैं, कौन से लेसन्स को हटाया गया है, कौन से लेसन्स को ऐड किया गया है, किस तरह के टॉपिक्स को ऐड किया गया है, उसको भी हम डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले आपको समझने की जरूरत है कि MA History के अंदर में इस समय क्या परिवर्तन हुआ है जिसके कारण से यह इम्पैक्ट देखने के लिए हमें मिलता है। MA History के अंदर में मेजरली दो इम्पैक्ट देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहला इम्पैक्ट और या चेंजेस आप ये बोल सकते हो कि MA History का जो पूरा कोर्स था, पहले एनुअल मोड के अंदर में आप स्टडी करते थे, अब आपको यहाँ पे MA History का कोर्स सेमेस्टर मोड के अंदर में मिलने वाला है, जिसके कारण से आपको यहाँ पे जो सिलेबस है वो भी यहाँ पे चेंज देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, जो बुक की क्रेडिट होता था कि इतने क्रेडिट के अंदर में आपको कोई स्टडी करना है, टोटल आपको जैसे फर्स्ट ईयर के अंदर में बत्तीस क्रेडिट होता था, सेकेंड ईयर के अंदर में बत्तीस क्रेडिट आपको पहले पढ़ने के लिए मिलता था। अब यहाँ पे आपको फर्स्ट ईयर के अंदर में दो सेमेस्टर है तो चालीस क्रेडिट और सेकेंड ईयर के अंदर में दो सेमेस्टर है तो चालीस क्रेडिट, बीस बीस क्रेडिट के आपको पर सेमेस्टर यहाँ पे आपको स्टडी करना है। टोटल जो कोर्स है आपका अस्सी क्रेडिट के अंदर में यहाँ पे खत्म होने वाला है। तो कुछ इस तरह के चेंजेस MA History के अंदर में देखे गए हैं। ठीक है, ये जो MA History के अंदर में क्या बदलाव आया, उसका क्या इंपैक्ट रहेगा, वो मैंने किसी और वीडियो के अंदर में डिटेल में डिस्कस कर रखा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको आराम से देख सकते हो, जिससे आपको ईजिली समझ में आए। चलिए हम आगे यहाँ पे बात करते हैं MHI-104 के सिलेबस को। MHI-104 के अंदर में क्या परिवर्तन हुआ है, किस तरह का सिलेबस इंपैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं और कैसे हम कवर कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ये रहेगा कि कैसे हम इसको कवर कर सकते हैं, क्योंकि देखो अभी जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग में जो बुक्स हैं वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। टाइम पीरियड आपके पास कम है, टाइम पीरियड के साथ में आपको चलना है। और न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग में जैसे कि उम्मीद ये की जा रही थी कि सिलेबस बर्डन कम होगा, जो पहले जैसे मान लो किसी बुक के अंदर में तेईस चैप्टर है, चालीस चैप्टर है, पचास चैप्टर है, तो वो बर्डन कम किया जाएगा। पर और यहाँ पे क्या हुआ, बुक्स तो बढ़ी बढ़ी, जैसे आपको मान लो एक साल के अंदर में ही दोनों सेमेस्टर का एग्जाम लेना है, फॉर एग्जाम्पल मान के चलो कि एक ही ईयर के अंदर में आपको फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम देना है, सेकंड सेमेस्टर का भी एग्जाम देना है। तो पहले आपको एक साल के अंदर में एग्जाम देने के लिए सिर्फ चार बुक्स होती थी, पर यहाँ पर अब आपको छह बुक्स को पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पे आपको छह बुक्स को यहाँ पे स्टडी कर रहा है। ठीक है, अब छह बुक्स को स्टडी करना है, पहले चार बुक्स को स्टडी करते थे, यहाँ पे छह बुक्स को स्टडी करोगे। और छह बुक्स की जो सिलेबस है चेंज होने के कारण से क्या हुआ, पहले वाले सिलेबस से और ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। तो उसका क्या इम्पैक्ट दिखेगा, ये एक बड़ा रीजन रहता है कि बच्चों को किस तरीके से स्टडी करना चाहिए, कैसे स्टडी करना चाहिए, एक वे ऑफ तरीका क्या होगा, वे ऑफ मतलब क्या होगा स्टडी का, कि किस तरीके से वो अपना सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पे एक बड़ा क्वेश्चन बनकर सामने आता है। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं कि हम कैसे इसको कंप्लीट कर सकते हैं।
जब हम बात करते हैं MHI-104 का, तो यहाँ पे हम बात करते हैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इन इंडिया के बारे में थ्रू दी एजिस। पहले जो बुक थी उसका नाम सिर्फ इतना था, political structure in India through the ages का मतलब क्या होता है कि समय के अंतराल में, समय के साथ साथ में किस तरह से परिवर्तन आया पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के अंदर में। देखो, अगर जब हम बात करते हैं पॉलिटिकल स्ट्रक्चर का, तो ऐसा नहीं है कि आज जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है भारत के अंदर में वो शुरू से ही बना हुआ था। जैसे इस समय पे बीजेपी गवर्नमेंट है, ठीक है, तो क्या पहले भी बीजेपी गवर्नमेंट थी? नहीं। समय के साथ में धीरे धीरे वो इस मुकाम पे पहुंची कि आज वो गवर्नमेंट में है, और जो पार्टी पहले गवर्नमेंट में थी, रूलिंग पार्टी थी, वो आज ऑपोजिशन में है। तो स्ट्रक्चर किस प्रकार से चेंज हुआ, जिस तरीके से आप देखने के लिए मिलता है कि भारत इतना बड़ा अखंड भारत बन रखा है, ठीक है, इतने सारे हमारे पास स्टेट है, सब कुछ है, ठीक है, लोग हैं, इतनी बड़ी हमारी आबादी है, इतना बड़ा लोकतंत्र है, तो किस प्रकार से, क्या इसी तरह से चलता रहा, शुरू से स्टार्टिंग से बनना बना रहा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। किस प्रकार से चेंजेस हुआ थ्रू दी एजेस, समय के साथ में किस प्रकार से परिवर्तन हुआ, एक राज्य से लेकर, एक छोटे से राज्य का निर्माण से लेकर, क्षेत्रीय साम्राज्य से लेकर, ठीक है, अलग अलग राज्य पर राजनीतिक प्रणालियों से लेकर आज जिस हम मुकाम पे पहुंचे वो क्या था, प्रोसेस क्या रहा, उसके बारे में यहाँ पे हम स्टडी करने वाले हैं। टोटल इसकी बात करोगे तो आठ क्रेडिट का बुक है, बुक इंपॉर्टेंट है, और पहले से जो सिलेबस है इसको बढ़ा दिया गया है, इसके अंदर में कुछ नए टॉपिक्स, नए चैप्टर्स ऐड किए गए हैं, जिसके कारण से जो बुक की वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाता है। पहले वाले बुक के अंदर में कमी क्या थी, अगर उसके बारे में बात करूं तो वो कई जगह पे इंटरलिंक नहीं कर पाता था चैप्टर्स को। आप किसी भी बुक को उठा के देख लो, MHI-101 से लेकर 111 तक का कोई भी बुक उठा के देख लो, वो पहले वाली बुक क्या करती थी, एक दूसरे को इंटरलिंक नहीं कर पाते थे, एक चैप्टर को दूसरे चैप्टर से इंटरलिंक नहीं कर पाते थे। पर अब जो नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग में क्या है कि जहां पर एक चैप्टर खत्म होता है वहीं से आपका सेकंड चैप्टर स्टार्ट होता है, तो इंटरलिंक करने की बहुत अच्छे से कोशिश की जाती है यहाँ पे, और इजीली समझ में आता है, ठीक है। जैसे कि अभी MHI-01 का मैं यहाँ पे पढ़ा रहा था, ठीक है, तो ऑलमोस्ट दस बारह चैप्टर मैंने करवाए हैं, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि आपका सिलेबस के लिए टाइम कम है, ठीक है। MHI-101 का मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे करा रखा है, लैटिन अमेरिका तक का करवा रखा है। अभी मैंने आज आज आपका ग्यारहवां जो यूनिट है द अरब अमीरा अरब वर्ल्ड का, ये भी मैं करवा दूंगा। तो अगर अभी तक आपने सिलेबस वो वीडियोस नहीं देख रखा है, सिलेबस नहीं जानते हो, तो वीडियो जाकर देखें, प्लेलिस्ट में आपको MHI-101 का पूरा यहाँ पे वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है। आज की इस वीडियो के अंदर में जो हम डिस्कस कर रहे हैं MHI ज़ीरो एक सौ चार का, सॉरी एक सौ चार के बारे में डिस्कस करें, तो यहाँ पर आप देखोगे political structure in India through the ages, इसके अंदर में क्या परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो देखो, पहले जो ये पूरा था, पहले आप अगर पूरा ये सिलेबस देखोगे तो पहले इस सिलेबस के अंदर में यहाँ पे आपको आ, तो आठ यूनिट तो पहले भी हमें देखने के लिए मिलता था, पर पहले टोटल यहाँ पे 27 चैप्टर्स आते थे, ओनली 27 चैप्टर्स हमें देखने के लिए मिलता था। पर यहाँ पर अभी आप देखोगे तो यहाँ पे आठ यूनिट तो है, पर आठ यूनिट के अंदर में 84, 34 चैप्टर है, सॉरी 34 चैप्टर्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब 34 चैप्टर्स के अंदर में भी यहाँ पे बहुत सारे चीज़ें चेंज हुआ है, जैसे यहाँ पे प्री स्टेट टू स्टेट यहाँ पे आएगा, ठीक है, कि किस प्रकार से राज्य का निर्माण हुआ, ठीक है, एक राज्य से पूर्व से राज्य तक किस तरह से एक छोटा सा एक मतलब राज्य बनने से पहले और राज्य बनने के बाद क्या फॉर्मेशन रहता है, किस तरीके से राज्य बना है, कि स्टेट कैसे बना, ठीक है, वहाँ पे क्या चीज़ें रहीं, क्या इंपॉर्टेंस रहा, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे आप बात करोगे कि स्टेट in India सातवीं से तेरहवीं शताब्दी के अंदर में कौन कौन से राज्य बनकर आते हैं India के अंदर में, किस तरीके से डेवलप होते हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। स्टेट in India तेरह सौ से लेकर अठारह सौ ईसी तक, सीई तक हम यहाँ पे बात करते हैं कि किस तरीके से परिवर्तन हुआ, क्या चीज़ें रहीं, ठीक है। एटीन सेंचुरी के अंदर में कौन कौन से स्टेट बनकर आते हैं, ठीक है। यूरोपियन कंपनीज जो थी वो किस तरीके से यहाँ पर रूल करती हैं, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। इस वाले जो न्यू सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग क्या किया गया है कि पूरा अलग अलग बांट दिया गया है, प्रॉपर तरीके से अलग तरीके से बांट दिया गया कि भैया ये चीज़ आपको यहाँ पे पढ़ना है। पहले जैसे कि आप पढ़ते थे तो यहाँ पे पहले आ जाता था आपका कि प्रशासनिक संरचनाएं के बारे में, तो यहाँ पे प्रशासनिक संरचनाओं के अंदर में तीन चैप्टर होते थे जिसके अंदर में खत्म हो जाता था। पर इसको इस बार बड़ा डिफाइन करके अंदर के जो चैप्टर्स भी है, टॉपिक्स भी है, उसको बड़ा डिफाइन करके यहाँ पे बताया गया है, जिसके बेसिस पे आप इसको सही से समझ पाते हो कि क्या क्या चीज़ें कहाँ पर आने वाली हैं। यहाँ पर अगर आप बात करोगे कि मुगल स्टेट कैसे था, क्या था, उसके अंदर में भी कुछ टॉपिक्स को नए तरीके से ऐड किया गया है, नए तरीके से प्रेजेंट किया गया है, ठीक है, जो आपको अच्छा एक मतलब इन्हेंस करता है, आपकी जो नॉलेज है उसको इन्हेंस करने का कोशिश किया जाता है। मध्यकालीन भारत की मिडाइवल सोसाइटीज़ की बात करोगे तो यहाँ पे देखोगे तो पूरा ये जो ये वाला यूनिट है ना, थीम थर्टी थ्री, थीम थ्री, यहाँ पे थीम थ्री के अंदर में देखोगे तो दिल्ली सल्तनत, राजपूत पॉलिटिक्स, पहले ये टॉपिक्स इस तरह से नहीं थे। राजपूत पॉलिटिक्स करके आपको कहीं भी पढ़ने के लिए मिलता ही नहीं था, Ma History के अंदर में कहीं जिक्र भी नहीं था, सिर्फ आपको दो लाइन के अंदर में राजपूत डायनेस्टी का यहाँ पे दिख जाता था कि अच्छा ये लोग राजपूत थे और यहाँ पे ये बनते हैं, ठीक है, इस तरीके से मिल जाता है। और नॉर्दर्न ईस्टर्न India के बारे में आपको क्या पॉलिटिक्स स्ट्रक्चर था वो आपको समझ में आता है। विजयनगर का चैप्टर तो हमें शुरू से मिलता है, पर बहिमनी एंड जो दूसरे यहाँ पे किंगडम्स थे उसका यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है, पर यहाँ पर इसको ऐड किया गया अलग तरीके से। मुगल का, मराठा का, ठीक है, यहाँ पे मराठा का कभी आपको जिक्र ही नहीं मिला है Ma History के अंदर में, तो यहाँ पे मराठाओं के बारे में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। और सबसे बड़ी बात क्या है कि मराठाओं के प्रशासनिक स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, प्रशासनिक गतिविधियां किस प्रकार से की जाती थी, उसके बारे में आपको जानकारी यहाँ पे दी जाएगी। तो ये इसके अंदर में मेजर चेंजेस यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। और इस चीज़ को जब मैंने देखा था तो मैंने बहुत ज़्यादा अप्रिसिएट किया था।
कि भले ही दस बारह चैप्टर आप बढ़ा रहे हो, सिलेबस का बर्डन बढ़ा रहे हो, पर ये चीज़ कुछ नया है Students के लिए। क्योंकि देखो मैं खुद भी एक MA History का स्टूडेंट हूँ और मैंने ये चीज़ें पढ़ी नहीं, ठीक है, तो मैं बहुत ज़्यादा वो फील करता हूँ कि यार मैंने ये चीज़ें पढ़ी नहीं। रीज़न क्या है कि जो हमारा टाइम था, जो मैं अगर मैं बात करूँ मध्यकालीन वाला जो मैंने पढ़ा इस अपने वाले उसमें, तो यहाँ पे हमें पढ़ने के लिए क्या मिलता है, दिल्ली सल्तनत पढ़ने के लिए मिलता है, विजयनगर, बहमनी और दूसरे राज्य पढ़ने के लिए मिलता है, मुगल साम्राज्य मिलता है और अठारहवीं शताब्दी के उत्तराधिकारी राज्य, ये चार चैप्टर आपको पढ़ने के लिए मिलता है, ठीक है। अब जिसके अंदर मैं बात करूँगी दिल्ली सल्तनत के अंदर में पूरा जो मुगलों का काल और उधर से किस तरह से आक्रमण हुआ, ठीक है, गुलाम वंश क्या था, किस तरह से रहा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। उसके बाद में विजयनगर में जाओगे तो विजयनगर को उतना बड़ा दिखाया नहीं गया जितना बड़ा होना चाहिए था, ठीक है। विजयनगर विजयनगर किस तरह से रहा ये प्रॉपर दिखाया नहीं गया है, ठीक है। पाँच से छः पेज के अंदर में यहाँ पे खत्म हो जाता है। उसके बाद मुगल साम्राज्य की अगर आप बात करो तो उसको कुछ ज़्यादा ही हाइप करके बड़ा करके दिखा रखा है, पर इसके अंदर में मुगल साम्राज्य को उतना ही दिखाया है, मुगल स्टेट को उतना ही दिखाया है जितना उसकी जरूरत है। ये एक अच्छी चीज़ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो मराठा और मराठा के जो एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रक्चर है उसको यहाँ पे फॉलो अप किया गया है, उसको दिखाया गया है, वो एक मतलब आप कह सकते हो काबिल तारीफ है, ठीक है। पहले के टाइम पे क्या होता था, उत्तराधिकारी स्टेट्स को दिखाया जाता था कि अठारहवीं शताब्दी में कौन कौन से ऐसे राज्य थे जिसको उत्तराधिकारी के तौर पे आगे चुना गया, किस तरीके से हुआ, क्या परिवर्तन आए, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते थे, पर वहाँ पे इसको हटाकर ये इसको ऐड किया गया है। पहले आपको एक लाइन के अंदर में राजपूत सम्राटों के बारे में दिखाया जाता था, राजपूत लोग ये थे, ऐसे ऐसे ये बने, ठीक है, मराठा लोग थे ये थे, इस तरह से बने, पर मराठा राजपूत का प्रॉपर कहीं पे जिक्र ही नहीं आता था जो ये चेंजेस हुआ है। अच्छा ये बताओ ये चेंजेस किसके कारण से हुआ, MA History का सिलेबस किस कारण से बदला गया? इसके दो मेजर फैक्टर आते हैं। पहला जो आपका न्यू एजुकेशन एजुकेशन पॉलिसी है एनईपी, उसके कारण से। दूसरा अभी कुछ समय पहले जो मोदी गवर्नमेंट है, जो हमारी करंट गवर्नमेंट है, उसने मुगल सम्राट के जो भी चैप्टर है, मुगल सम्राट कह रहा हूँ सॉरी, मुगल जो शासक थे, जितने मुगल स्टेट्स के जो भी रिलेटेड जितने भी एक्स्ट्रा टॉपिक्स थे उसको यहाँ पे हटाने की कोशिश की गई, ठीक है, जिसके कारण से आपको ये इम्पैक्ट देखने के लिए कहा जाता है, मिलता है सॉरी। और जो नए जो टॉपिक्स थे, जो नए क्या हमारे जो पुराने जो हमारा इतिहास था उसको ऐड करने की कोशिश की, जिसके कारण से हमें ये चेंजेस देखने के लिए मिल जाता है, जो एक इंपॉर्टेंट चेंजेस के तौर पे आप इसको लेके चल सकते हो और बहुत ज़्यादा अच्छा चेंजेस है, आपको समझना चाहिए इसके बारे में। अब देखो यहाँ पे आप बात करोगे यूरोपियन कंपनीज के बारे में, तो यूरोपियन कंपनीज के अंदर में किस तरह से पावर का डिस्ट्रीब्यूट हुआ, किस तरह से आगे लेकर एक दूसरे से लड़े, ठीक है, प्रिंसली स्टेट क्या थे, इन सब के बारे में आपको समझने के लिए मिलता है जो पहले के चैप्टर्स में नहीं था। ये एक प्लस पॉइंट के तौर पे आप यहाँ पे लेके चल सकते हो। कुछ ये चेंजेस हुई इस वाले यूनिट के अंदर में। साथ साथ में आप बात करोगे कि किस तरह से जो तेरहवीं शताब्दी के अंदर में उदय हुआ, ठीक है, चैप्टर्स का उदय हुआ। यहाँ पे देखोगे आप बात करोगे पॉलिटिक्स इन हिमालयन, ठीक है, रीजन, किस तरह से हिमालयन रीजन, इस तरह किस तरह से यहाँ पे चेंजेस हो रहे हैं, कौन कौन सी जगह पे पॉलिटिक्स चला जा रहा है, ठीक है, मतलब राज्यों का उदय किस प्रकार से हो रहा है, वहाँ पे शासक किस प्रकार से बन रहे हैं, ठीक है। मतलब ये मान सकते हो कि भारत जो है ना, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और इधर से लेकर इधर तक प्रॉपर इसको कवर करने की कोशिश की गई है कि किस तरीके से हम भारत को कवर कर सकते हैं, जिसके बेसिस पे हम इसको पूरा मतलब एक स्ट्रक्चर के तौर पे पढ़ सकते हैं। तो ये पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जो रियल मायने में था ना, अब ये बुक उसको मतलब जस्टिफाई करती है, उस नाम को जस्टिफाई करती है कि पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इन इंडिया। पहले के टाइम पे जो बुक थी ओल्ड वाला सिलेबस, अगर आप उसको देखोगे तो उसके अंदर में कुछ इस तरह का अट्रैक्टिव आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो पहले इंट्रोडक्शन की वीडियो मैंने बनाई होगी उसको जाके देखोगे तो कुछ इस तरह का सरप्राइज और अट्रैक्टिव नहीं देखने के लिए मिल जाता है। सेम लास्ट यूनिट पे अगर आप आते हो तो यहाँ पे यूरोपियन के बारे में हम बात करते हैं कि उपनिवेशीकरण के अंदर में यूरोपियन के बारे में पहले ये चैप्टर नहीं था, ठीक है। यहाँ पे यूरोपियन का क्या रोल था, ठीक है, आइडियोलॉजी ऑफ द राज क्या है, ये सब के बारे में आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे पहले इनके बारे में डिस्कस ही नहीं किया जाता था, ठीक है। यहाँ पे आपको पढ़ने के लिए क्या मिलता था, डायरेक्ट आपको पढ़ने के लिए तो मिलता था ब्रिटिश राज की विचारधारा, ठीक है, ब्रिटिश राज की विचारधारा बताओ, कॉलोनिज्म जो था ब्रिटिश एम्पायर की वो बताओ, ठीक है। पर यहाँ पे हम बात करते हैं आइडियोलॉजी ऑफ राज, ठीक है, राज क्या है अब यहाँ पे आपको आगे पढ़ने के लिए मिलेगा बुक के अंदर में, ठीक है। गवर्नमेंट किस तरह से चलाया जाता था, रिसोर्स किस तरह से उपयोग किया जाता था, ठीक है, ये सारी चीजें आपको नहीं मिलता था। एजुकेशन पॉलिसी क्या थी, सोसाइटीज के लेकर क्या इंप्रूवमेंट की जाती थी, north eastern India under the colonial rule में किस तरह से एक्टिव हो रहा था, किस तरह से डेवलप कर रहा था, इसके बारे में इंपैक्ट किस तरह से पड़ रहा था, उसके बारे में आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है। और आज़ादी हमें कैसे मिला, इसके बारे में आपको समझने के लिए मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो चैप्टर एक राज्य बनने से लेकर राज्य कैसे बना, राज्य बनने से पहले किस प्रकार की स्थिति थी, राज्य बनने के बाद किस प्रकार की स्थिति थी, एक राज्य बनने से लेकर भारत की आज़ादी तक के आपको यहाँ पे आपको स्टडी करना है। उन्नीस सौ सैंतालीस तक को आपको यहाँ पे कवर करना है पूरे टाइम पीरियड को, थ्रू दी एजेस का मतलब ये हुआ, ठीक है। आई होप सो आपको जो नया सिलेबस है वो समझ में आ रहा होगा कि क्या है, किस तरीके से परिवर्तन है और इसका इंपैक्ट क्या रहने वाला है, कैसे आपको स्टडी करना है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कहीं पे कंफ्यूजन हो, कोई डाउट हो कि समझ में नहीं आ रहा है क्या करना है क्या नहीं करना, तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, आप कमेंट बॉक्स में आ सकते हो, वहाँ पे आप बोल सकते हो, अपने क्वेश्चन को रेज कर सकते हो, वहाँ पर मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा। और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का सिलेबस देखना है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो MHI-01 या 04, कोई सा भी आपको सिलेबस देखना है, जैसे यहाँ पे आपका MHI-102 का है मॉडर्न वर्ल्ड का, कोई भी सिलेबस देखना हो तो आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप में जा सकते हो, वहाँ पे मैंने सिलेबस की पीडीएफ डाल रखी है, वहाँ से आप इसको लेकर देख सकते हो, ठीक है। और वहाँ पे भी नहीं है तो IGNOU के साइट पे भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से ले सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप में भी है, सब जगह मैंने इसको डाल रखा है, वहाँ से आप डायरेक्टली उठा के देख सकते हो। इवन आपका जो गूगल ब्लॉगर है, गूगल ब्लॉगर पे भी MA History का पूरा सिलेबस मैंने डाल रखा है, तो वहाँ से भी आप इसको उठाकर देख सकते हो। सिलेबस जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, अगर आपको सिलेबस पता रहेगा तो आप उसके हिसाब से स्टडी कर सकते हो।
एक क्वेश्चन यहाँ पे ये भी बनता है कि भैया सिलेबस समझ में आ गया, अब इसकी तैयारी कैसे करें, किस तरीके से स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि नए सिलेबस का कोई बुक नहीं है मार्केट के अंदर में, ठीक है, बुक्स नहीं है, सॉफ्ट कॉपी नहीं है, जो IGNOU की साइट में मिलता था ना सॉफ्ट कॉपी, वो भी नहीं है। अब हम इसको स्टडी कैसे करें, प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक नहीं है, IGNOU की बुक नहीं है, कैसे स्टडी कर सकते हैं? तो सबसे पहले आप क्या करो, जो पुराने वाली बुक थी ना, अगर आपके पास नहीं है तो सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करो, ठीक है। उसमें से बहुत सारे चैप्टर सेम है, ऐसा नहीं है कि सारा चेंज हो गया, बहुत सारे चैप्टर सेम है। आठ नौ चैप्टर जो नए चैप्टर्स हैं वो ऐड हुए हैं, उसको छोड़कर बाकी सारे चैप्टर सेम है। आप उन चैप्टर्स को सबसे पहले क्लियर करो, जैसे जैसे वो चैप्टर क्लियर होते जाएंगे आप आगे स्टडी करना स्टार्ट करो, ठीक है। वहां पे आपका चीज़ें यहाँ पे सारा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, समझ में आता है। जो भी डाउट हो, अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा है, सर नहीं हो पा रहा है क्या कुछ भी है, तो मैं तो हूँ करवाने के लिए, मैं तो करवाऊंगा ही, ठीक है। आप हमें फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहेगा, ठीक है। आप दोनों चैनल को हमारे फॉलो कीजिएगा, The E Nub नब इन्फो दोनों को कीजिएगा। नब इन्फो पे क्या है, आपके कॉलेज से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन है वो आपको मिल जाएगा, और The E Nub के ऊपर में जो भी आपका अपडेट है, बुक का अपडेट है, सिलेबस का अपडेट है, सिलेबस जो करवाना है कंप्लीट करवाना है, उसका यहाँ पे अपडेट आपको मिल जाएगा। तो The E Nub और नब इन्फो दोनों को आप सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो यहाँ पे हम वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.